Now we will see how altruism and human relationships emerge during early childhood. So we will see selfishness and attachment to parents. बच्चे उस selfishness और attachment of parents को किस तरह से हैंडल करते हैं। तो first of all, empathy to significant others. उनके इर्द गिर्द जितने भी सिग्निफिकेंट लोग हैं, जैसे माँ है, जैसे बाप है, बहन भाई हैं, अगर कोई जॉइंट फैमिली है, नाना नानी, दादा दादी, चूँकि उनकी उनसे एफिलिएशन हो चुकी है, एसोसिएशन बन चुकी है, इसलिए वो उनके लिए इम्पॉर्टेंट हैं। उनका वो कहा भी मानते हैं और उनको अथॉरिटी भी समझते हैं और उनके लिए छोटे छोटे काम भी करना पसंद करते हैं। So people at this stage are in general selfish. They have deep and profound attachment to their parents and usually act altruistically in order to please their parents or authorities. जैसे मैंने अर्ज किया, जिनके साथ उनकी एसोसिएशन बन चुकी है सिर्फ उनको अहमियत देते हैं। आपने देखा होगा कि किसी के घर मेहमान भी जाएं तो जल्दी से उसके करीब नहीं जाएंगे, या उनके घर कोई मेहमान आए तो वो उसके करीब नहीं जाते, क्योंकि वो उनके लिए अजनबी है, उनसे उनकी कोई मुलाकात नहीं, कोई बातचीत नहीं, तो वो उसके लिए कोई हमदर्दी, कोई मोहब्बत बिल्कुल महसूस नहीं करते। उनकी मोहब्बत सिर्फ उन लोगों तक महदूद है जो किसी न किसी तरह उनके दायरा कार या वाकफियत के अंदर हैं। तो इसमें वालिदैन आ गए, तो सिबलिंग्स आ गए, घर में कोई हेल्पर है या एक्सटेंडेड पेरेंट्स हैं, तो कोई ऐसे लोग हैं जो जिनसे उसका रोज़मर्रा का उठना बैठना मिलना जुलना है। अब ये क्या करेगा, ये उनके लिए तो छोटी छोटी कुर्बानियां भी देगा, ये मैं अपनी माँ के लिए कर रहा हूँ, ये मैं अपने बाप के लिए कर रहा हूँ, मैं फ़लाँ का काम कर रहा हूँ, फ़लाँ की हेल्प कर रहा हूँ। छोटे छोटे बच्चे भी अगर आप उनको कहें कि वो कोई चीज़ उठा के आपको ला के दें और आप अप्रिशिएट करें तो they will do it, लेकिन वो किसी गैर के लिए ऐसा बिल्कुल नहीं करेंगे। अब सेल्फिश ओरिएंटेशन से हमारा मतलब यह है कि उनकी एक अपनी दुनिया है, सबसे बढ़कर तो उनकी अपनी ज़ात है, उसके बाद वो लोग हैं जो उनके करीब हैं, तो वो उन पर अब दूसरे लोगों पर उनको तरजीह नहीं देंगे। उनका ख्याल ये होता है कि जो हमारे वालिदैन हैं या हमारा एक सर्कल है या हम खुद हैं, हम ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं, दूसरों की भलाई करने की या उनके करीब जाने का उनको कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, उनके लिए कोई कुर्बानी देने का कोई कॉन्सेप्ट अभी नहीं है। अभी वो अपनी ज़ात के दायरा कार के अंदर हैं। यहाँ वो देखते हैं कि उनको किस चीज़ का फ़ायदा है, अपने खाने के लिए, अपने खेलने के लिए, अपने इर्द गिर्द चीज़ें जमा करने का उनको ज़्यादा शौक़ है, लेकिन वो अपने करीबियों के लिए अभी भी मदद करने को तैयार हैं। Affective bonding attachment to parents, यहाँ पे अभी वालदैन के साथ जो अटैचमेंट है it's very very strong.
अभी तो मैंने जैसे अर्ज़ किया, अगर हम उनसे यही कह दें कि ये माँ आपकी नहीं मेरी है या ये बाप आपका नहीं मेरा है, तो वो आपसे लड़ पड़ेंगे, आपको मारने पीटने की कोशिश करेंगे, रेजिस्ट करेंगे। वो समझते हैं कि आप उनकी ज़ात को नुकसान पहुंचा रहे हैं ये कह के कि कोई और भी इनका बच्चा है या कोई और भी इनको माँ कह रहा है। तो ऐसी सूरत में उनकी अपने जो दायरा कार है वहाँ के लोगों से उनकी ज़्यादा अटैचमेंट होगी। तो जैसे मैंने अर्ज़ किया, अब यहाँ अखलाकियात शुरू हो चुकी हैं, उनको दूसरों का भला भी अच्छा लग रहा है, वो दूसरों की मदद भी करना चाह रहे हैं, दूसरों का कहना भी मानना चाह रहे हैं, लेकिन सिर्फ उन लोगों के लिए जो उनके दायरा कार के अंदर हैं। उससे बाहर अजनबियों के लिए उनके यहाँ कोई अहमियत नहीं, और ना वो भलाई का कॉन्सेप्ट अभी समझते हैं। अभी सिर्फ वो अपनी ज़ात के फ़ायदे के हवाले से बेहतरी कर सकते हैं। और आखिर में अथॉरिटी इंड्यूस्ड ऑल्ट्रिज्म, जो उनकी भलाई या नेकी है वो सिर्फ अथॉरिटी पे बेस करती है। अथॉरिटी कौन है? उनके इर्द गिर्द के पेरेंट्स, उनके साथ जो हैं उनके बहन भाई उनके साथ हैं, उनके नाना नानी, दादा दादी, हेल्पर, टीचर, जो उनके करीब हैं। जो वो कह देंगे अच्छा है वो उनके लिए अच्छा है, जो वो कह देंगे ये बुरा है तो वो उनके लिए बुरा है। अब ओबीडियंस ही सिर्फ उनकी अखलाकियत है कि अगर वो बहुत अच्छे होंगे तो वो कहेंगे हाँ मैं आपकी बात मानता हूँ ना, मैं अच्छा हूँ ना क्योंकि मैं आपकी बात मानता हूँ। हालांकि बात उसको कई दफ़ा पसंद भी नहीं होती। आप जब कहते हैं कि टॉय दूसरे बच्चे को दे दो तो वो बड़ा अपने, वो कहते हैं ना, कुर्बानी दे के वो टॉय दूसरे को दे रहा होता है, सिर्फ इस वजह से कि आप उसको कह रहे हैं।